जी नमस्ते, जय जगरनात, मैं हूँ गवरंग पंड़ा, पंड़ा अस्टोलोजी में आप लोगों कर स्वागत करता हूँ, एक नए वीडियो, इसमें करका लगने के बारी में कुछ आनलीसिस करने जा रहा है, कुछ चर्चा कर रहा है, लेकिन इस बार ये मंतली वीडियो न जनरल फोकुस, कोई इंडिविज्वाल का ये हरोस्कोप नहीं, ये ग्रासली प्लानेटरी पोजिशन का, जैसे एक तरीक का टाइमिंग दिल्ली का मैंने लिया, इसी सबसे प्लानेट्स पोजिशन, नवेम्मर एक को टाइमिंग लिया, और डिसेम्मर को एक भी टाइम लि प्रेडिक्शन होता है, जो कि इसमें नहीं है, ये आपको मिल जाएगा हर महीन का वीडियो की सबसे आपको मिल जाएगा, जैसे कि अक्टर फास्ट से आपको करक लगना मिल जाएगा, जो प्लानेट्स पोजिशन्स, उसका इंपक्ट हमारा जीवन में क्या पढ़ सकता करक करक लगना, ये चोथा घर आपका एक लाउ, आएससी, एससी, लगना, ऐसा क्या कुछ लिखा होगा, मतलब चार नमबर वाला आपका एक नमबर है, देखे रासी की सबसे ये वीडियो नहीं है, इसका अगर रासी की सबसे मैचिंग होता है तो ठीक है, लेकिन किसी का करक ल चंद्रमा, आपका लगनाधि पती चंद्रमा ये दीन सेकंड हास में, चंद्रमा टिकन ही रेता एक रासी में, और धाइड़ा ही दीन में एक एक रासी को ट्रांजिट करता है, प्लानेट ड़ाही साल दिया गया सनी को, अठारा मही ना दिया गया राहु को चौदा मही ना दिया गया ब्लोस्पति को चालीस दिन दिया गया ido लेकिन चंदरमा को अगर मिल जाता तो यह संसार का स्टिती संभव नहीं भी होता कि जितने सारे घटना बहुत बढ़े बढ़े घटना घटीत होता यह वो चंद्रमा से ही रिलेट करता है जल तप्तो का जल का राशी है जब पुर्णी में का टाइमिंग आ जाता है ना समध्र फूल उठता है लहरे बहुत उची-उची आती इसका कारण यह उसका जो मैगनेटिक पावर होती है जल को खीचता है अट्रक्शन करता है हमारा सरीर में 6 लिटर उनली ब्लड होता है जो मेडिकल रिपोर्ट होते हैं बाकी के बाकी पानी जल जल ही जल है इसको कोई भी फ़र्म में जल को पानी को हम रखे तो आपने आपको खुद को अडिजस्टमेंट कर लेगा इसका इंडरेक्ली क्या कया जाए कि करकर लगना को कोई भी महल में छोड़ दो वो खुद को मैनेज कर लेगा वो इतना अडिजस्टेबल पर्सन होता है और जोगोकारक प्लानेट करक लगने के लिए मंगल होता है और फाइदामन प्लानेट होता है व्रहस्पति और फाइदामन प्लानेट होता है सूर्या स्वयंग सूरज में का वान करक लगने के लिए मलेफिक व्मेलेट होता है सफसे cat मलेफिक व्मेलेट होता हैं सफ्मिटर काण करक कोई क्या कुछ ौलरे से 1995 कर दांपत्य जीवन का दांपत्य वे सेंकनड हुष रहेवना से जाता ऐक काम काज अपना सब्सक्राइब करता है तो कोई क्या कुछ बोले कहीं ना कहीं कुछ खोट मिलता है दांपत्य जीवन में करक लगना सिंग लगना बिकाज इसका कारण कि सेबंथ हाउस सनी का घर है सेबंथ हाउस सनी दलाड होता है और यह हाई हालो रोमान्स प्रेम बेडरूम यह सबका साथ सनी जी का दाइरे में नहीं है वो कर्म से मतलब है सनी सो आप चर्चा करें सनी जंद्रवा यही सनी अभी आफका सेबंथ से सेकंड हाउस एट हाउस में वक्रिये यह दांपत्य जीवन का और दांपत्य जीवन से सेकंड हाउस यह ससुराल का घर भी हो सकता दांपत्य जीवन में जो कटू बोली बानी होता है मतलब एक बातों में ना हाती सो जाता है बातों में वही अम्रित होता है हाती शो जाता है लेकिन जब समय खराब पड़ता है ना और समय अगर खराब पड़ता है वही बात दूर की बात हाती को सुला देना चीटी भी नहीं मनेगा सब कुछ समय से रिलेट करता है और अभी ये समय रिलेट येसा ही करता है अपका seven house का owner अभी वक्रिये शनी नखित्र belongs करता है अभी सनिदेफ शुक्र का जो शुक्र आपका चौथा घर का वनर अलसो 11 था उसका और शुक्र भी चौथा घर में भी यह अंड शुक्र राहू का नकित्र में बड़ी बात आपके लिए राहू क्या माईने रखता है देखें आपर व्रुहस्पति गुरुपी जिम का जातक है करक्त लगना शुक्र का गुरुपी जिम का नहीं है शुक्र पोजीशन रोल प्ले करता है शुक्र खिड्नी, यूरिनारी ट्राक, जेनिटल एरिया यह सब सम्मध करता है कहीं शुक्र अगर मिश्टेक है नीच है अगर कन्या राशी में ना खित्रा मैनस मिलता है तो यह सारे चीजों में दिक्कत है मतलब क्या कहते हैं उसको इंगलीश में जो होता है सेक्सुाली ब्याड टर्मीनेर्शन यह से क्या कुछ मतलब जो कि इंसान की सरीर में उतना पजेटिव जिवानों जो प्रोटेक्शन देते हैं इम्यून सिस्टम उतना नहीं होता है वो चीज को प्रोटेक्शन करने का राहू का कहीं फोकस है अगर शुकर की उपर तो यह डिजीज इतना सिक्रेट डिजीज जो क्या खुद और डक्टर की बीच में रहता है कुछ चीजे इसा डिजीज होता है जो कि डक्टर और पेसेंट की बीच में रहता है क्योंकि पेसेंट नहीं चाहता है यह बात किसी को पता चले लेकिन सुक्र का कहीं अगर राहू का कहीं अगर फोकस है एस्पेक्टेशन, द्रिष्टी, नखेत्र रिलेशन, तो यह चीज फेल जाएगा, सोसाइटी में यह चीज फेल ही जाएगा, मुँँ उठाके देख नहीं पाएगा, शुक्र उतना बेनिफिटेड नहीं है, जल तत्र का राशी का कारवक है, शुक्र है किड्नी का, कुछ भी अगर उसमें मिश्टेक होगा, तब तो यहां पर शुक्रा कंसिडर नहीं करेंगे, पर वो यूरिनेरी ट्रक की साथ जोडता है, जेनिटल प्रोब्लेम्स, अगर शुक्रमंगल का ऐसा कंबिनेशन बन जाता है, तो फिमेल लोगों का जो मन्थली मेंस्ट्रूल प्रोब्लेम्स ही आ जाता है, रिकॉर्मेंट जितना जरुते उससे ज़्यादा होना, जितना होना चाहिए उससे कम होना, डेटेट्स, मलफंक्शनिंग होना, आगे होना, बात में होना, कई महिनें के बात होना, इसको आम इग्नोरांस कभी नहीं कर सकते, तो यह सीचुएशन के उपर अगर कोई मलेफिक का द्रिष्टी अगर पड़ भी गया, तो चीजे बढ़ेगा, और बढ़ाने वाला प्लानेट बुरस्पती, वो अगर बद्धतारा में है, तो यह बढ़ानेट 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 बढ़ तो कई सारे चीजे करक लगनगा तो अभी म्रिगासिरा और आर्द्रा नखित्र को आपका जोगोकारक प्लानेट पार होकर जाएंगे करक कसाइन में इंट्री करेंगे 20 अक्टोवर को मैंने एक अक्टोवर से यह डेटेट्स लिया तो बीस तरीक को अपना लगन में इंट्री करेंगे लेकिन यहीं पर आपका जोगोकारक फ्लानेट नीच का है और इसी घर के ऊपर मालेफिक राहू का पंचम द्रिष्टी एक बारूत का गद्धा है मंगल तब-बेकर है जब तक उसके साथ कोई इगनेशन चिंगारी नहीं लगा तब-बेकर है और यहां चिंगारी देने वाला प्लानेट रहू बेठा है पंचम द्रिष्टी बहुत ताकतबर है सो जनमपत्री में राहू का पोजिशन क्या है महादसा अभी क्या चल रहा है कौन सा सीच्वेशन में राहू है यह टाइमिंग आपके लिए उतना वेनिफिटेट नहीं है यह जोतिस का सजाग करने का चीज़े है राहू पोजिशन क्या है अगर मैलेफिक पोजिशन क्रूर अतिक क्रूरता की साथ आहू है तो आपके लिए वे श्रिवेडी जभी यह दुर्गा सुप्त दिन में जितना बार हो सकते उतना बार करे वो बेद पाठी ब्रामन ही करते हैं प्रपर प्रणामशेशन प्रपर उच्चारण आपको यूट्यूब में मिल जाएगा लेकिन यह ले म्यान तेकि साधारण ग्यक्ति अगर करेगा उसका मन में होना चाहिए चाहिए वो बेद की हिसाब से प्रानांशेशन हो या ना भी हो लेकिन मन में होना चाहिए कम से कम सुने मोबाइल चला के दुर्गा सुक्त से और कोई ऐसा पावरफुल चीज नहीं है दुनिया में जोगिराओ को कंट्रॉल कर सकता रहाद कि और एक मालेफिक प्लानेट आपका सनी वो किसका नखेत्र में है कई सनी के उपर आपका जनम पत्री में ब्रुहस्पति का पांच साथ नौमा द्रिष्टी अगर पड़ रहा है तो थोड़ा कंसिडेरेशन यहां थोड़ा थाम जाएंगे सनी चनी आच्छा पुजीशन में अगर नहीं है तिन साथ दस दस को छोड़े तीन अंड साथ मन द्रिष्टी में अगर आपका लगना लड़ चंद्रमा जनम पत्री में है या तो आपका लगना लड़ सनी के साथ कहीं भी बिस दुस बनता है सनी रहु के साथ आपका लगना लड़ अगर है तो पिसाच ग्रस्त योग बनता है यहां बाहरी लोगों का नजर जल्दी लग जाता है आप क्या खाते हो क्या पहनते हो कैसे चलते हो कैसे खर्चा करते हो यह चीज के उपर ना क्योंकि मैगनेटिक जो फील्ड जो अर्वीट होता है हर इंसान के चारो तरफ जो मैगनेटिक वेव होता है वह कंजर हो जाता है तो इजीली किसी का नजर आपकी उपर लगी जाता है इसमें आप आप सल्यूसन ढूंड नहीं पाऊगे कि मैरे को हो क्या रहा है कि भाँ काबर की तरह होता है हमारा मैगनेटिक फील्ड सवामी बीववेकानगेणन जी का मैगनेटिक यूजब टस मीटर सकता हैं तो sustain is हले मैं है हम तो इसे कोई शादक कोई कुछ नहीं है वां कम से कम एक फीट तो होता है हर कोई का हर कीशी का कुछ ना कुछ होता है लेकिन वो इतना कमज़र पड़ जाता है इन अकड़ेंग लिए पोजिशन्स अफ सनी के साथ चंद्रमा सनी राहू के साथ चंद्रमा या तो राहू के साथ चंद्रमा ग्रहन दोस केतु के साथ चंद्रमा ग्रहन दोस ग्रहस्पत चंद्रमा डिफरेंस छेठा आठमारक बारमा अगर होता है तो शकटा योग चंद्रमा कहीं अकेला आगे कोई प्लानेट नहीं है पीछे कोई प्लानेट नहीं है तब तो केमंद्रूम योग कई सारे चीजें चंद्रमा से लेकर कई सारे योग माइनस योग है तो चंद्रमा स्तीती मजभूत करें अगर लगना आपका करक लगना है तो एक बास्रा पल हमेशा लगाई यह राइट हंड का फास्ट फिंगर में बास्रा पल अरिजिनाल होना चाहिए यह बने बनाए जो हमारा कल्चराल मोती मुक्ता यह काम का चीज नहीं है बास्रा होता ह इराक में एक लेक का नाम हुई से इंपर्ड होकर आता है आपका वर्डी वेट डिवाइड़ बाइट टेन जितना रेजाल्ट है उतना रत्ती का प्रपरली प्रान प्रतिष्टा करें प्रपरली मंडे का दिन होना चाहिए उसी दिन संडे से पहले उसको कच्छे दूद मे डाल दे सुबह सुबह उसको गुलाब जल गंगा जल में धोदा के लाएक के सिभ जी की मंदिर में पुझयक को बोले प्रान पत्रिष्टा करा दे उसके बाद इसे राइट हांड का फास्ट पिंगर में लगाई है अगर लगना कहीं कमजोर है एक दो डिग्री में है चंद рядом कहीं अफेक्टेड है कई सबसे सेंसीटिविटी लगना है चंदरा मा करका लगना यह 12 का 12 में सबसे इन्युक्न सबसे सेंसीटिविट है इसको लंबा नहीं खिसता हूं लेकिन कुछ समय सुच न दे देता हूं चंद्रमा कहीं अफेक्टेट हो गया ना इंसान का जीवन के प्रति धिक्कार आ जाता है रहे यह जीना ठीक नहीं है यह कोई जीवन है मैं इसको और लंबा नहीं खिसता हूं बहुत सारे माईने रखता है चंद्रमा के साथ क्योंकि मन का कारग चंद्रमा और इंसान को मन ही हंडिल करता है मन ही इंसान को हंडिल करता है बेसिया की घर में जाए मन सराब की दुकान में जाए मन मंदिर जाए मन सत्संग में बैठे मन ये मन सब कुछ मैनेज करता है वो जिस अंगल से दोड़ेगा उसी अंगल से इंसान अपना सरीर को उसी अंगल से लेगा इसको जीते हैं कोन बड़े बड़े सादक जो कि अपना मन को कंट्रोल कर रहा हाम जैसे इंसान नहीं है मा भगवति की चरणों में कंसेट्रेशन रखें अगर राहु का फोकस है तो दुर्गा सुक्त जरूरी है और इसके साथ साथ चंद्रमा का इस्ट देवी मा भूबनेश्वरी उसकी मंत्र जापस्तुती बीज मंत्र क्या कुछ आप कर सकते और आज राजेश्वरी भूबनेश्वरी जो की सयंग मा कामाख्या में बिराजमान है जीवन में एक बार कहेंगी कैसे भी हो जाये दर्संद करके आए सर्थक हो जाएगा मा भूबनेश्वरी इस्ट देवी है चंद्रमा का और यही क्या हुआ थोड़ा लिस्कस से बाहर रख चले गए और यह सनी अभी आपका सेवेंद एट का जो ओनर अभी बक्री में है नवेमर में भी वक्री है और राहू जैसे की वैसे लेकिन ब्रुहस्पति अब मारगी हो जाएंगा आपका नवेमर में ओके नौव उक्टोवर से ब्रुहस्पति एक तरिक से मैंने लिया है इसलिए यहां आर नहीं लिखा नौव उक्टोवर से मारगी हो जाएंगे और स्ट्रेट होते होते दो हजार पचीस चार फिवरी तक रहेंगे तो आपके लिए नाइन्थ हाउस भाग्यभाब का अधिपति ब्रुहस्पति अभी इलेवन्थ हाउस में बक्री पहले तो आच्छा पोजिशन में है इलेवन्थ आयका लेकिन बक्री जब होंगे तब तो पीछे की की और ज्यादा तर फोकस रहेगा आपका तैंथ हाउस आपका कर्म भाब का तो कई लिया से आपके लिए प्रिवीटेड अपके लिए जोगो के रिट प्लानेट सामाज का जो बुझर्गो लोग होते हैं गरत बुझरुन लोग होते वां वी ब्रुहस्पति का करक्त्तों है पूनीक गुश हेल्प कभी कभार कीजिए तक ही अर्टोमेटिक उनका मन से एक ब्लेसिंग आये, यह बड़ा थांकियो जीते रहो, उदाहरण देता हूं, मैं उनके चले कोई एरपोर्ट में, कोई स्टेशन में, ऐसे कोई बुझरगों अपना लगेज उठानी पार, या कुछ उनको दक्कत है, उनको परिशानी, ऐसे मैं क् कुछ हेल्प करें तकि उनका मन से, यह आत्मा से एक ठांकियो आये, हेल्प करें, बुझरगों को, अगर ब्रुहस्पति का पोजिशन जनम पत्री में ठीक ठाक नहीं है, तो यह करें, जितना ब्लेसिंग आप अर्जित करोगे, ब्रुहस्पति आपका उतना स्ट्रंग, और यह सरीर में है, और आपका मन से जुड़ा हुआ है, रिमेडी जब खुद करोगे, कोई बाहर का चीज नहीं है, क्या कुछ पास्ट लाइब में मिस्टे किये, इसी जनम में इसको रेक्टिविकेशन दो कर सकते, कमशे कम, ताकि आइंद ना हो, यह हुए काम, रेक्टि क्या कुछ किये हुए बज़े से ही यह सब चीजे भुगतना पड़ता है, और डिसेमबर में भी सरी देप स्वयंग आपका अस्टम स्थान में स्ट्रेट हो जाएंगे, बागी कई प्लानेट्स आपका वैसे ही वैसे छिवाय सुक्रा, सूर्यों आजाएंगे आपका पंच इरिटेटेड जोन को पास करका आएंगे, मतलब अक्टबर महिना में सोर्या आपका कन्यासाइन में थाड़ा उसमें, नवेंबर महिने में सोर्या नीच हो जाएंगे आपका फोर्थ हाउस में, डिसेमबर महिने में फीप्थ हाउस को चले जाएंगे, डिसेमबर महिने में सो तीन महिन में सूर्य का ट्रांजिट तीन चार पांच एक नीच का घर आता है। और सूर्य अपका सेकंड हाउस का। अपना जो शरीर का जो परसनालिटी का जो ग्राविटी होता है। भगवन सूरज देता है, वो एक साइनिंग एक ग्लेज होता है शरीच से, भगवन सूरज ही देते हैं प्लेस्मेंट की सब से, पैसा ना है ठीक है, पैसों से मतलब नहीं है, सूरज भगवन का जो जनम पत्री में पोजीशन वो बातों में बहुत दम रखता है, वो बंदा व संसार को खुद आ रहा है भगताजनों का दुख, सुख सुनने के लिए, घर में अगर आपका पूजन है तो ठीक है, मेरे तरब से मा की प्चरण में कोटी-कोटी बंदन, यह दिखावा का नवरात्र है, कोई अगर चाहे, तो मेरे से आप जोड़ सकते, जैसे हम कई आपका शीवरात्री यह सब जोप होता है, तो इस बार भी यह होगा, इसमें कांट्रिबूरिशन अगर मन करें तो भेजने का, इसमें एक सेक्सन अगर चाहे, जैसे नौ दिन का नौ साड़ी चाहिए मा को, नौ दिन तक कुछ लकडी जैसे होम हवन के लिए चाहिए, नौ सेक्सन अगर आप इंट्रेस्टेड हो, तो आप यह वाट्सप में मेरे को लिख सकते, मैं बता दूंगा आपको, उसी इसाब से कंट्रिबूरिशन भेजे, लेकिन नाम राची लगना गुत्र ज़रूरी है, छोटा सा वीडियो, जैसे महीने का वीडियो एक तरीक से होता ह है, वैसे आपको करक लगना मिल जाएक अक्टोबर महिने में, मन करा इसे ग्रोसली एक प्लैनेटरी पोजिशन का, एक छोटा थोजा भीडियो बनाए, बस बिद्या दीजिए, आज के लिए इतना, नमस्ते, सर्वे भवन्तु शुकिना, सर्वे संतु निरामया, सर्वे भ झाल